तो क्या दोस्तों आप भी फेसबुक के कस्टमर केयर से बात करना चाह रहे हैं तो फिर क्या प्रक्रिया है, क्या सच्चाई है, कैसे हम बात करेंगे, इसी के बारे में इस वीडियो के माध्यम से ना हम आपसे बातें करने वाले हैं। फिर वीडियो अच्छी लग जाएगी ना तो सपोर्ट भी ज़रूर करेगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब। बिना किसी देर के इस वीडियो को कर लेते हैं शुरू और सीख लेते हैं ना दोस्तों फिर कैसे कैसे क्या करना है। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Android Junction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आज चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों यहाँ पर हम लाइव स्क्रीन पर हैं, आइए आपको बताते हैं ना कि फेसबुक पर हम कैसे कांटेक्ट करेंगे, कैसे फेसबुक से बात करेंगे। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में फेसबुक एप्लीकेशन को ही ओपन कर लेना। जैसे दिक्कत आपको क्या होती है, जैसे जानते हैं या तो आपकी आईडी रिकवर करना होता है या फिर प्रोफाइल से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है, मतलब इस तरह की कुछ दिक्कत होती है जिसकी वजह से आप चाहते हैं facebook customer care से बात करना। और आपको क्या करना होगा, देखिए दोस्तों सबसे पहले फेसबुक ऐप में अपनी आईडी आपकी तो लॉगिन नहीं हो रही होगी, यदि आपकी लॉगिन हो रही तो ठीक है, नहीं लॉगिन हो रही तो किसी और की आईडी लॉगिन कर लीजिए। और वहाँ से आने के बाद आपको क्या करना है आपको बताता हूँ। ऊपर की साइड यहाँ पे तीन लाइन देखने को मिलेगी, इस थ्री लाइन पे आपको क्लिक करना है। जैसे थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ आएंगे ना तो यहाँ पर एक ऑप्शन होगा हेल्प एंड सपोर्ट का, तो हेल्प एंड सपोर्ट पे क्लिक करिएगा। वापस से हेल्प सेंटर का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा और नीचे एक ऑप्शन होगा रिपोर्ट अ प्रॉब्लम का, तो रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ से सिक वाला ऑन होगा, sick phone to report a problem, इसको बंद करिएगा, ठीक ना। अब यहाँ से आपको क्या करना है, बहुत सारे ऑप्शन होंगे, देख सकते हैं। यहाँ पे दोबारा से मैं रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए रिपोर्ट अ प्रॉब्लम का ऑप्शन आ चुका है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्रिएटिंग रिपोर्ट यहाँ पे होगा, ठीक है। और इंक्लूड इन रिपोर्ट पे हम क्लिक करेंगे और आपकी जो रिपोर्ट है, जो दिक्कत है वो किससे रिलेटेड है, तो जैसे मान लीजिए हमें यहाँ पे हमारी प्रोफाइल से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो प्रोफाइल पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे कोई इमेज वगैरह है तो इसे कट कर दीजिएगा और डिस्क्राइब करेगा यहाँ पे इशू। सबसे पहले तो आपको लिखना है फेसबुक आईडी और आपको अपनी फेसबुक के दोस्तों आईडी दे देना होगा, ठीक है ना। और यहाँ पे फेसबुक अपनी आईडी दे दीजिए। इसके आगे आपको अपना लिखना होगा जीमेल, जो आपका वर्किंग हो उस जीमेल को दे दीजिए और नीचे आप यहाँ पर अपना प्रॉब्लम यहाँ पे लिखिए, ठीक ना। जो भी आपकी समस्या है उसको डिस्क्राइब करिए। जैसे अब जो भी आपकी समस्या हो उसको यहाँ पे लिख डालिए इंग्लिश में, ठीक ना। प्रॉब्लम डाल के नीचे लिखिए कि जैसे I am, जो भी आप की, मतलब पहले तो आप अपना फेसबुक से रिलेटेड सारे डेटा दे दीजिए। जैसे फेसबुक आईडी अपना दे दीजिए, आपका जीमेल क्या है जिस पे मतलब कुछ कांटेक्ट आपसे कर सके फेसबुक टीम, वो दे दीजिए। फिर अपनी प्रॉब्लम लिखिए, जैसे I am not I am not log in my Facebook account, my Facebook, मतलब जो आपकी प्रॉब्लम हो, ठीक ना, इस तरह से लिखिएगा, डिस्क्राइब कर लीजिएगा अच्छे से। और नीचे ऐड इमेज है, इस पर क्लिक करके एक गवर्नमेंट इशू कोई आईडी आप जैसे आपका डीएल है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, वह आईडी ले लीजिएगा। आईडी यहाँ से अटैच, मतलब एग्जांपल के तौर पर मैंने फ़ोटो ले लिया, आपको ऐसे अपनी आईडी ले लेनी है। आईडी लेने के बाद यहाँ पे सेंड का यहाँ पे आइकन दिख रहा होगा, सेंड के आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यह पहला तरीका हो गया कॉन्टैक्ट करने का। दूसरा तरीका क्या है आपको बताता हूँ, ठीक है।
यहाँ पे आपको कुछ ईमेल आईडी दिखाना चाहूँगा, जैसे support at the rate F B dot com, press at the rate F B dot com, records dot at the rate F B dot com, appeals dot appeals at the rate F B dot com, F B at the rate F B dot com, फिर यहाँ पे data request at the rate F B dot com या फिर I P at the rate F B dot com, फिर यहाँ पे P H I S H at the rate F B dot com. इस किसी भी एक ईमेल आईडी को यहाँ से कॉपी करिए। मैं तो पहले यही सपोर्ट वाला ही आपको कहूँगा इसे कॉपी करिए, और कॉपी करने के बाद डायरेक्टली आप यहाँ पे आ जाइए अपने जीमेल में। और जीमेल में आने के बाद आपको क्या करना है मैं बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे कंपोज का ऑप्शन है, कंपोज पे क्लिक करिए। फ्रॉम में तो आपका होगा, टू में वही जो जीमेल आपने कॉपी करके लाया पेस्ट करिए। जैसे देखिए support at the rate F B dot com यही है, इस पर मेल करना है। मेल सब्जेक्ट में आपको क्या लिखना है, फेसबुक अकाउंट, जो भी आपकी प्रॉब्लम हो, रिकवरी जैसे मान लीजिए मैंने डाल दिया, ठीक ना। और उसके बाद कंपोज ईमेल में वही आपको अपना फेसबुक आईडी डालना है, फेसबुक आईडी यहाँ पे डालिए। इसके नीचे आपको क्या करना है, अपना फेसबुक आईडी डालिए। उसके बाद यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम लिखिए, जैसे जो भी है, मतलब अकाउंट नहीं रिकवर हो पाया, क्या दिक्कत है। फिर यहाँ पे एक सेंड का आइकन, इसके बगल में एक अटैचमेंट का आइकन, इस पर क्लिक करिए और अटैच फाइल पे क्लिक करके वही आप अपना जो आपका गवर्नमेंटेड डॉक्यूमेंट है, जैसे आधार कार्ड या पैन कार्ड, उसका यहाँ पे आ, मैं एग्जांपल के तौर पे ले रहा हूँ, लेकिन आपको ओरिजिनल लेना है, फोटो ले लीजिए। फोटो लेने के बाद यहाँ पे सेंड पे क्लिक कर दीजिए, आपका रिप्लाई आ जाएगा और आप कॉन्टैक्ट कर पाएंगे। दोस्तों यही जो मेन मेथड थे मैंने आपको बताने का प्रयास किया। यदि हमारा तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं हम किसी और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मेरे प्यारे मित्रों, आप लोग अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।